Hello traders, welcome back to my channel EquityStar. Traders, आज की इस video में मैं उस टॉपिक पे बात करने वाला हूं जो टॉपिक आप लोग के लिए काफ़ी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये चीज़ें आपने सही से निकालना सीख लिया तो मुझे नहीं लगता कि आपको मार्केट में लॉस होना चाहिए। ये है क्या, इससे पहले जो मैंने video बनाया था उसमें बोला था ऑपरेटर के साथ में एंट्री कैसे करते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ें मैंने सिर्फ एंट्री बताया था कि एंट्री अगर ऐसे करेंगे तो ऑपरेटर के साथ में एंट्री कर पाएंगे और वहाँ से बहुत बड़ा PROFIT बना सकते हैं। लेकिन गाइज मैंने उस video में ऑपरेटर का लेवल निकालते कैसे हैं ये चीज़ें नहीं बताया था, ठीक है। आज की इस video में मैं ये बताऊंगा कि ऑपरेटर का लेवल को find कैसे करते हैं, मतलब चार्ट पे उसको निकालते कैसे हैं, कैसे निकाला जाता है। तो video को पूरी तरीका से कंप्लीट देखिएगा और आज के बाद मुझे नहीं लगता है कि आपको कोई डॉट इस टॉपिक में रहना चाहिए, क्योंकि जब कोई video बनता है और मैं पूरी डेडिकेशन के साथ पूरी तरीका से फुल्ली डिटेल में बनाता हूं, तो ये video उसी तरीका से फुल्ली डेडिकेटेड है, पूरी कंप्लीट देखिएगा। मुझे नहीं लगता कि आज के बाद आपको डॉट्स रहना चाहिए। इसके बावजूद भी अगर डॉट रहता है video को कंप्लीट देखने के बाद कमेंट में आप मुझे बता सकते हैं, अदरवाइज आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको फुल्ली तरीका से हेल्प करूंगा, राइट। सबसे पहले देखिए अभी जो यहाँ पे ड्रॉ है ये वाला पहले से मैंने ड्रॉ करके सपोर्ट रेजिस्टेंस ये सब सारे लेवल को मैंने पहले से ड्रॉ करके रखा है। एज ए इंट्राडे इसको वर्क कर सकते हैं और आप लोग देख लेना, मैंने एनालिसिस में बताया था थोड़ा सा अप डाउन हो सकता है, पाँच दस पॉइंट पंद्रह पॉइंट ये हो सकता है, लेकिन ड्रॉ किस तरीका से करते हैं मैं उसी तरीका से करता हूं। और ये ऑपरेटर का लेवल है, जो ऑपरेटर का लेवल ऐसा लेवल होता है जहां से एंट्री करने के बाद मार्केट रॉकेट की तरह उड़ेगा। कैसे, यहां भी देखिए ऑपरेटर लेवल, मार्केट देखिए कैसे हुआ। यहां पे ऐसा नहीं कि ओनली लेवल से पता चल जाता है, कुछ रीजन और होते हैं, एडवांटेज भी होते हैं, बहुत ऐसा सीक्रेट होता है। मैं सारे चीजों को वन बाय वन आपको रिवील करूंगा, ठीक है। पहले मैं ये बता देता हूं कुछ चीजें बेसिक है वो जान लो। जैसे अगर हम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को ड्रॉ करते हैं तो सपोर्ट मान के चलो नीचे में होता है, रेजिस्टेंस ऊपर में होता है, क्लियरली यहां पे समझ लीजिए। और सपोर्ट हम लोग उसको मानते हैं जहां से कम से कम मार्केट वन टाइम, टू टाइम या थ्री टाइम, यहां पे देखिए इस टाइम इस तरीका से यहां पे इंटर होना चाहिए, यानी कि टच करना चाहिए लाइन को। उसके बाद या तो इसको ब्रेक डाउन कर सकता है या फिर रिट्रेस करके ऊपर जा सकता है। ये दो ही चीजें कर सकता है सपोर्ट लेवल पे, ठीक है। ये चीजें मुझे लगता है कि सपोर्ट कैसे यहाँ पे find करते हैं, ये चीजें आपको पता चल गया कि इस तरीका से सपोर्ट ड्रॉ होता है। जितने मल्टी, मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे रिट्रेसमेंट होगा उतनी ज्यादा हमारा सपोर्ट स्ट्रॉन्ग होगा, ठीक है। अब मेजर सपोर्ट किसे कहते हैं, रेंज सपोर्ट किसे कहते हैं, ये चीजें आगे हम लोग चार्ट पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये मैं बेसिक बता रहा हूं, इसके बाद आपको समझने में काफ़ी आसानी हो गई। इसी तरीका से अगर हम रेजिस्टेंस की बात करते हैं तो देखिए जैसे कि यहाँ पे ऊपर में ये वाला रेजिस्टेंस है, यहाँ पे मार्केट गया, एक बार ऊपर ब्रेकआउट किया, ये फॉल्स ब्रेकआउट किया। अगर ये रियल ब्रेकआउट होता है तो मार्केट इस तरीका से जाता ही रह जाता। फॉल्स ब्रेकआउट किया, मार्केट में सारे बायर्स को ट्रैप किया, उसके बाद देखिए मार्केट अगेन टू टाइम्स यहाँ पे आया, मार्केट यहाँ पे देखिए डाउनफॉल आ गया। मतलब इस रेजिस्टेंस लेवल को मार्केट सपोर्ट नहीं किया और सपोर्ट नहीं के करने के कारण यहाँ से मार्केट एब्सोल्युटली एक क्रैश हो गया, एक तरह से डाउनफॉल चला गया। तो इस तरीका से सपोर्ट और रेजिस्टेंस को हम लोग देखते हैं। इसी में अगर हम लोग ट्रेंड लाइन की बात करते हैं तो ये थोड़ा सा इस तरीका से इंक्लाइंड होता है, ठीक है। हो सकता है ट्रेंड लाइन को मार्केट इस तरीका से यहाँ पे रिट्रेस करता करता ऊपर जाता हो, मतलब इसको फॉलो करता हो, ठीक है। और अगर मैं बात करूं तो इसको फॉलो ही नहीं करता है, फॉलो तो करता है जब ये मार्केट trending होता है। अगर trending नहीं होता है तो इसको ब्रेकडाउन भी करता हुआ दिख सकता है, एज ए रेजिस्टेंस इसको सपोर्ट भी कर सकता है। जैसे यहाँ पे देखिए मार्केट ओपन हुआ और यहाँ पे मार्केट आया, एज ए रेजिस्टेंस आया और यहीं से रिफ्लेक्शन हुआ। तो ये एज ए रेजिस्टेंस भी काम करता है, एज ए सपोर्ट भी काम करता है जब ये इस तरीका से डाउन ट्रेंड में बनता है, ठीक है। तो इस तरीका से ये सपोर्ट हो गया, कैसे ड्रॉ करते हैं जो मैंने अभी बताया जस्ट आपको, ये रेजिस्टेंस हो गया और ये ट्रेंड लाइन हो गया। ये तीन चीजें मैंने आपको पता चल दिया। और अब मैं क्या करता हूं, ये जो चीजें, ये जो लेवल आप देख रहे हैं ये पहले से ड्रॉ है। अब मैं इसको डिलीट कर देता हूं और आपके सामने में अभी सब अपने आप देखिएगा, ये सारे लेवल जो है मैं कुछ नहीं करूंगा, अपने आप आ जाएगा चार्ट पे कैसे इसको ड्रॉ करते हैं। आपको यहाँ पे कुछ लॉजिक या मैजिक लगाने की जरूरत नहीं है, जैसे मैं कहता जाता हूं आप लोग वैसे करते जाइए, ठीक है। एक चीज ये बताना चाहूंगा गाइज, अगर आप लोग को video पसंद आता है तो video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल में अगर न्यू है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए फॉर लेटेस्ट अपडेट के लिए, क्योंकि मैं इसी टाइप का आ, काफ़ी इंपॉर्टेंट video आप लोग के लिए हमेशा लाते रहता हूं। तो ये इंफॉर्मेटिव video आप लोगों को पसंद आता है तो जरूर इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। देखिए अगर हम ऑपरेटर का Level Chart पे निकालने का ट्राई करेंगे तो इसमें तीन चीजें मैटर करता है। सबसे पहले जो हम लोग लेवल को निकालेंगे वो वन डे में निकालेंगे, ठीक है, वन डे सारा चार्ट पे यहाँ पे अपने आप लेवल आ जाएगा। देखिए वन डे में निकालेंगे, इसको निकाल लेते हैं तो हमारा कम से कम 50% काम हो जाता है, ठीक है, 50% हमारा काम हो जाता है। इसके बाद जो प्रोसेस आता है वो आता है वन आवर। वन डे निकाल लिए, इसके बाद हमको यहाँ पे वन आवर में लेवल देखना है कि क्या कोई लेवल छूट भी रहा है। अगर नहीं छूट रहा है तो इसके बाद डायरेक्ट हम लोग को वन आवर में आना है। वन आवर में जैसे आ गए, इसके बाद हम लोग को आना है थर्टी मिनट में भी आ सकते हैं, या अगर आपको थर्टी मिनट में नहीं आना है तो जो लेवल पे आप काम करते हैं, जैसे इंट्राडे में मैं फिफ्टीन मिनट में काम करता हूं तो आप डायरेक्टली फिफ्टीन मिनट में आ जाइए। और इतना आते आते आपको कोई भी लेवल एक्स्ट्रा यहाँ पे ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, सारे लेवल यहाँ पे ऑटोमेटिकली ड्रॉ हो जाएगा और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे सारे लेवल जो यहाँ पे ऑपरेटर का लेवल है वो आपके सामने आ जाएगा, वहां से आप आसानी से काम कर सकते हैं, ठीक है।
अब जो मेजर चीजें आती है कि कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट है, कौन सा लेवल मेजर है, कौन सा एक रेंज रेजिस्टेंस काफी स्ट्रॉन्ग है, कौन सा वीक है, ये चीजें हम लोग ड्रॉ करने के बाद देखेंगे कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, राइट ट्रेडर्स। अभी देखिए सबसे पहले जो हम लोग यहाँ पे टाइम फ्रेम जैसे मैंने बताया उसी के अकॉर्डिंग टाइम फ्रेम को चेंज करके वन डे कर देते हैं, ठीक है, वन डे। अब जैसे यहाँ पे वन डे किए, देखिए बहुत सारा बिखरा बिखरा चार्ट है, इसको एक तरह से छोटा कर लेंगे और छोटा करने के बाद जिस पॉइंट पे two to three times market meet करता हो वहां पे हमको सिंपल यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करते जाना है। देखिए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, यहाँ पे देखिए एक लाइन है, सिमिलरली जो मार्केट कल हाई लगाया है कहीं ना कहीं आपको दिख रहा होगा कि इसी के नज़दीक यहाँ पे लगाया है, ठीक है। अगर इससे नीचे भी है तो ये भी एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा, अगर ये उसके ऊपर है तो थोड़ा सा यानी कि गैप है यहाँ पे, लेकिन ये एक रेंज रेजिस्टेंस हो जाएगा। इसी तरीके से हम लोग रेंज रेजिस्टेंस find करते हैं। जैसे देखिए पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पे टॉप पे देखिए प्रीवियसली देखेंगे जो मार्केट आज हुआ है इसको नहीं देखेंगे, सबसे पहले इधर देखेंगे। यहाँ पे मार्केट ऑलरेडी मोमेंटम कर चुका था, तो जहां पे वन टाइम पॉइंट बना चुका था तो यहाँ पे हमको सिंपल सा इसको ड्रॉ कर देना है। स्ट्रेट लाइन को यहाँ पे हमने ड्रॉ कर दिया। ड्रॉ करने के साथ देखिए अभी जो अब जो हमारा रेजिस्टेंस हो जाएगा, जो मार्केट अभी यहाँ पे रन कर रहा है, ये रेजिस्टेंस यहाँ पे होगा, ये मेजर रेजिस्टेंस होगा। क्यों होगा? क्योंकि मार्केट में जहां जिस लेवल से जितना बड़ा रिजेक्शन हुआ होता है वो उतना ही स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन के लिए माना जाता है और उतना ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस होता है। क्यों बोल रहा हूं? इस लेवल से जब मार्केट आया था तो यहां से जो रिजेक्शन दिया है, देखिए कितना स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन दिया है, ये वन डे का टाइम फ्रेम है। जब इस लेवल से इतना पावर है इस लेवल पे यहां पे सेलर्स को गिराने का मार्केट को, और यहां से मार्केट इतना मतलब कितना दिन हो सकता है, ये वन डे का वन कैंडल है, आप यहां पे उम्मीद लगा सकते हैं कितने दिन से मार्केट इस इस लेवल को रिजेक्शन के बाद नीचे रहा है, इसके बाद इस लेवल पे यहां पे आ रहा है। तो अब सोचो अभी तो यहां पे आया भी नहीं है, अभी आया भी नहीं है, अभी थोड़ा सा नीचे ही है, उसके पहले ही मार्केट यहां पे क्रैश हो गया। अगर मार्केट यहां पे कोई भी कैंडल फ्लैक्चुएट करके आता भी है तो मैक्सिमम चांसेस है कि अगेन यहां पे सेलर्स आएगा, फिर से मार्केट को ऐसे लेके जाएगा। ये डेफिनेटली ऐसा ही होता है, ये मैं अपना ऑब्जर्वेशन आपको शेयर कर रहा हूं, ठीक है। गाइज एक चीज मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा, अगर अभी तक आपने मेरे फ्री TELEGRAM चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो डेली बेसिस पे आप बहुत बड़ा चीज मिस कर रहे हो। video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं और इंश्योर कीजिए जब भी आप ज्वाइन करते हैं तो मेरे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी लिंक से ज्वाइन कीजिए, क्योंकि अगर आप किसी और लिंक से ज्वाइन करते हैं तो वहां पे मे बी आपके साथ स्कैम हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल मेरे बने हुए हैं। तो इससे बचने के लिए डायरेक्टली मेरे लिंक का यूज कीजिए। साथ में मैं बोलूंगा आपको वहां पे दो दिन स्टे करना है, ठीक है, दो दिन स्टे करना है, सिर्फ मेरे कॉल को ऑब्जर्व करना है, ट्रेड नहीं करना आपको, ठीक है। अगर उसकी एक्यूरेसी आपको ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट लगती है, जो मैं कॉल प्रोवाइड करता हूं, जो मैं लेवल्स वहां पे देता हूं, आपको एक्यूरेट नहीं लगता, आप चैनल को लीव करके जहां मन है वहां जा सकते हैं, ठीक है।
गाइज एक चीज़ और आपके लिए सबसे बेस्ट ऑफर है, अगर आपके पास कैपिटल बहुत कम है या फिर आप लोग बिगनर्स हो या फिर एक स्मॉल trader हो, तो गाइज आपके लिए यहाँ पे बेस्ट ऑफर ये है कि अगर आप सिर्फ डीमेट अकाउंट ओपन करते हैं मेरे लिंक से, तो यहाँ पे डीमेट अकाउंट ओपन करके आप मुझे TELEGRAM पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, जहां पे आपको मेरे प्राइवेट TELEGRAM चैनल में ऐड किया जाएगा और मेरे साथ learning प्लस earning आप कर सकते हैं, वो भी life time free of cost. जी हाँ, कोई भी हिडन चार्जेज नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। TELEGRAM चैनल का लिंक और मैं ये ब्रोकर का लिंक, सबका लिंक मैं video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप लोग चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं यहां पे डायरेक्टली दिखाता हूं कि जो पहला लेवल मैंने यहां पे ड्रॉ किया, देखिए यहां पे पॉइंट आया था और यहां पे आया था, जो कि यहां पे अगर बोलेंगे रेजिस्टेंस या सपोर्ट टू लाइंस पे मैच करना चाहिए, बिल्कुल यहां पे टू लाइंस पे मैच करना चाहिए, लेकिन इसके अकॉर्डिंग जो रिजेक्शन स्ट्रॉन्ग हुआ है तो इसको मैंने ड्रॉ कर लिया। इसके बाद कहां पे आता है, देखिए यहां पे आता है, ठीक है। यहां पे अगर मैं ड्रॉ करके देखता हूं तो ये लेवल कहीं ना कहीं इस यहां पे आता है। क्यों आता है? क्योंकि देखिए यहां पे वन टाइम यहां पे रिजेक्शन हुआ है, टू टाइम्स यहां पे हुआ है, थ्री टाइम्स यहां पे हुआ है, फोर टाइम्स यहां पे हुआ है। हो सकता है इसको थोड़ा सा ऊपर भी कर दो, ऊपर इसलिए नहीं कर रहा हूं कि देखिए इसके थोड़ा सा ऊपर मार्केट गया है 20 से 30 पॉइंट और यहां से मार्केट नीचे ही आ गया है, ये वाला इन्वर्टेड हैमर बना के। अब लास्ट डे इसीलिए मैं बताता हूं, यहां से आपको क्लियर पिक्चर मिलता है कि मार्केट क्या करने वाला है, एनालिसिस भी करते हैं, इसी के अकॉर्डिंग आप लोग इस लेवल को ड्रॉ कीजिए, क्योंकि ये एक ऑपरेटर लेवल माना जाता है, बिल्कुल ठीक है। अब यहां पे आप खुद बताइए कि यहां पे हैंगिंग मैन शूटिंग स्टार जिसको आप बोलते हो या फिर इन्वर्टेड हैमर, वो बना है या नहीं बना है? इस वही बना है एग्जैक्टली इस लेवल से, मेजर, मेजर रेजिस्टेंस लेवल से। क्यों? क्योंकि एक लेवल होता है काफी क्रूशियल होता है गाइस। यहां पे देखिए 43,500, ये 500 के कंपेयर में जो भी नंबर आएगा वो काफी ज्यादा क्रूशियल होता है, इसलिए कि यहां पे option राइटर काफी ज्यादा होते हैं। इसको मार्केट अगर ये रेजिस्टेंस एज ए रेजिस्टेंस काम कर रहा है 43,500, तो गाइज यहां पे सेलर काफी ज्यादा आएगा, सेलिंग प्रेशर काफी ज्यादा आएगा। दूसरी बात है, अगर यहीं पे बॉटम लेवल पे काम करता है एज ए सपोर्ट, तो यहां पे बाइंग प्रेशर काफी ज्यादा आता, तो इसलिए यहां से मार्केट आपको रिवर्स करता हुआ दिखा और क्रैश कर गया, ठीक है। तो ये एक रेंज हो गया, मतलब ये छोटा सा रेंज में मार्केट यहां पे मोमेंटम किया और इसी लेवल से रिजेक्शन दिया, इसीलिए हो सकता है यहां पे नहीं हो सकता है मार्केट कभी-कभी यहां पे ओपन होके इस तरीका से ग्रीन कैंडल बनाता हुआ यहां से भी आगे रिजेक्शन दे सकता है, लेकिन अदरवाइज यहीं पे अगर रिजेक्शन दे के मार्केट यहीं से नीचे जाता है तो कोई बात नहीं, ये एक रेंज रेजिस्टेंस हो गया हमारा, ठीक है। क्योंकि एक छोटे से पॉइंट के रेंज में मार्केट टू टाइम्स, एक बार यहां से रिजेक्शन दिया है, एक बार यहां से रिजेक्शन दिया है, तो ये हमारा रेंज रेजिस्टेंस हो गया, राइट। अब हम लोग सिंपल यहां पे देखते हैं कि नेक्स्ट लेवल कौन सा। देखिए नेक्स्ट यहां पे ये है, क्यों ऐसा मैं ड्रॉ किया, यहां पे देखिए इस लेवल से रिजेक्शन करके ब्रेकआउट करके ऊपर गया है, इसी लेवल को नीचे गया है, यहां पे देखिए काफी देर तक इस लेवल को सस्टेन किया है, तो यहां पे मैंने ड्रॉ किया। इसके बाद इसी लेवल को देखिए काफी देर तक होल्ड किया है, फिर इसको ब्रेकआउट किया है, ठीक है। सेम यहां पर जो हुआ है देखिए सेम टू सेम आपको यहां पर दिखाई दे रहा होगा, सेम टू सेम हुआ है। मार्केट पहले आया, रिजेक्शन किया, ब्रेकआउट दिया।
मार्केट पहले आया, रिजेक्शन किया, ब्रेकआउट दिया। मैं कितने बार बोलता हूं मार्केट में चार्ट पैटर्न, कैंडलस्टिक पैटर्न ही काम नहीं करता है, कभी-कभी ऐसे चीजें भी काम करती है जो चीजें प्रीवियस मार्केट कर चुका होता है। अब मुझे बताइए इसमें और इसमें आपको कोई भी डिफरेंस यहां पे दिख रहा है? कोई डिफरेंस है ही नहीं। सिर्फ आप चार्ट को देखते जाते हैं, ऑब्जर्व करते जाते हैं ना, तो गाइज उससे इतना बड़ा PROFIT बना सकते हैं वो कोई सोच भी नहीं सकता। तो ये चीजें आपके ऑब्जर्वेशन पे, आपके एक्सपीरियंस पे डिपेंड करता है, ठीक है। अब देखिए यहां पे मार्केट में ये मैंने तीन चीजें आपके सामने में अभी ड्रॉ किया, इसके बाद और देखिए कहीं बनता है, देखिए ये वाला लेवल है, ये वाला लेवल यहां पे हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं इसका रीजन मैं देता हूं। देखिए काफी देर यहां पे देखिए पहले काफी देर तक मार्केट सस्टेन किया, ब्रेकआउट किया। यहां पे देखिए मार्केट आया एज ए सपोर्ट, यहां पे लिया, ऊपर गया। यहां पे देखिए मार्केट आया, नियर आया, तो ये एक एज ए सपोर्ट ही काम करेगा, ऊपर गया। इसके बाद मार्केट काफी ज्यादा फॉल डाउन हुआ, इसके बाद देखिए इसको इस लेवल को ब्रेकडाउन ही कर दिया, तो ये भी हुआ। उसके बाद जब ब्रेकडाउन कर दिया तो इसके बाद रिजेक्शन के लिए आया, रिट्रेस किया। यहां पे देखिए, अब यहां पे देखिए ट्रैप कैसे करता, मैं काफी बार आपको बता चुका हूं, option बायर्स और सेलर्स दोनों ट्रैप होते हैं अगर एक्चुअल लेवल ऑपरेटर का लेवल मालूम नहीं हो तो ट्रैप होते हैं। ट्रैप होने का रीजन है, रीजन यहां पे क्या है कि मार्केट आपको पूरी तरीका से दिखाएगा कि हम ऐसे कर चुके हैं, ये करने वाले हैं, लेकिन बिगनर्स जो होता है उसको पता ही नहीं होता, वो आराम से यहां पे बाय करेंगे और यहां पे बाय करके चले जाएंगे। क्यों? क्योंकि ये जो मेरा रेजिस्टेंस सपोर्ट लेवल है, जब मार्केट यहां से ब्रेकडाउन किया ना तो एक टॉप लेवल से देखिए यहां पे आ रहा है, इस टॉप लेवल से ना ही उसको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने आता है, बिगनर्स की बात कर रहा हूं, ना ही सपोर्ट लाइन। तो काफी इसके, इसके बिना आप लोग कुछ भी नहीं मार्केट में कर सकते हैं। आप खुद देखिए यहां पर जो मैंने ये ट्रेंड लाइन को ड्रॉ किया है, क्या इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है मार्केट? काफी टाइम्स यहां पे देखिए फॉलो कर रहा है, यहां पे फॉलो कर रहा है, यहां पे फॉलो कर रहा है, और ये जो सपोर्ट लेवल है इसको पूरी तरीका से हमको यहां पे ब्रेकडाउन करता हुआ नजर आ रहा है। इसका मतलब है कि मार्केट यहां से जो इस कंडीशन में आ रहा था ट्रेंड को चेंज कर दिया। सिंपल है, जब मार्केट यहां पे ट्रेंड को चेंज करके डाउन ट्रेंड में आ गया तो यहां पे बाय साइड के लिए हम क्यों यहां पे ट्रेड अपना लेंगे, नहीं लेना चाहिए। बाय साइड में अगर मार्केट जाता भी तो अवॉइड करना चाहिए। और बाय कब करना चाहिए? जब मार्केट कोई trending रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेकआउट कर देता है, जैसे ये लेवल, तब जाके यहां पे एक कंफर्मेशन मिलता, वो भी क्वांटिटी कम रहा था। क्यों? क्योंकि टॉप लेवल से गिर रहा है तो टॉप पे कभी भी बाय नहीं करते हैं, बाय हम हमेशा बॉटम में करते हैं, सेल हमेशा टॉप पे करते हैं। इसीलिए मार्केट जब इधर कहीं आता तो सेल करने का अपॉर्चुनिटी ढूंढते, लेकिन बाय करने का नहीं ढूंढते, ठीक है। अब देखिए यहां पे आपको बताया कि सिंपल सा ये लेवल क्यों मैंने ड्रॉ किया। यहां पर भी मार्केट आया, अगेन ये एज ए रेजिस्टेंस काम किया, जैसे कि यहां पे ट्रैप किया। देखिए ट्रैप करने वाला video मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, बायर्स और सेलर्स को कैसे ट्रैप करता है, कैसे फ्रेश ब्रेकआउट होता है, कैसे ब्रेकआउट रिजेक्शन होता है, ये बहुत सारे learning फेज में मैंने video बता चुका हूं, आप लोग जरूर देखिएगा। और Learning Series की एक, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा मेरे चैनल में, सारी चीजें उसमें दिया हुआ है।
यहां से देखिए, अगर ये फेक ब्रेकआउट नहीं होता तो मार्केट यहां से रिजेक्शन नहीं करता, ये डायरेक्टली आपको इस तरीका से दिखाता है। इसीलिए trending डाउन है तो हम लोग हमेशा डाउन साइड का अपॉर्चुनिटी को ढूंढेंगे। और यहां पे देखिए टू टाइम्स आपको मौका मिला है जब मार्केट इसके नीचे आया डाउन ट्रेंड, यहां पे आया रिट्रेस किया डाउन ट्रेंड, यही चीजें मैं बोलता हूं। अब यहां पे देखिए रीजन क्या है, एक बार दो बार यहां पे मार्केट आ गया, तीन बार रिजेक्शन के बाद आ गया, चौथा बार यहां पे जैसे ब्रेकआउट किया, सिंपल सी बात है यहां पे आपको मौका मिलेगा ही मिलेगा ब्रेकआउट पे। क्यों मिलेगा, इसका और रीजन है। ये रीजन बोलेंगे कि आप यहां पे मिल गया तो आप बोल दिए ब्रेकआउट किया, ऐसे नहीं बोलते हैं, इधर नहीं बोले। तो देखिए इसका रीजन है, ये वाला जो ट्रेंड लाइन है ना, मैं आपको ट्रेंड लाइन कैसे ड्रॉ करता है अभी जस्ट मैंने बताया, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों हो सकता है। यहां पे देखिए मार्केट डाउन साइड में आ रहा है, एक बार रिट्रेस किया, दो बार किया, तीन बार किया, यहां पे नियरली किया चार बार, यहां पे पांच बार किया। अब किसी ट्रेंड लाइन को पांच बार मार्केट ऑलरेडी देखिए रिट्रेस करके नीचे आ चुका है, सिक्स बार में ये ब्रेकआउट कर दिया, तो ये ब्रेकआउट स्ट्रॉन्ग होगा, इसीलिए ये ब्रेकआउट हमको यहां पे काफी स्ट्रॉन्ग मिला और मार्केट यहां पे वन साइडेड वन वे आपके डायरेक्शन में जाता हुआ मिला। तो सब कुछ तो गाइज आपको मार्केट यहां पे बता ही रहा है, कहां कोई चीज ऐसा है छुपा हुआ कि जो नहीं जानते आप, सबको बस मिला देना है। यहां पे अभी हम वन डे के टाइम फ्रेम में ही बता रहे हैं, अभी टाइम फ्रेम को चेंज करना भी बाकी है। अभी देखिए अब मैं ट्रेंड यहां पे सारे चीजें पहले ड्रॉ कर लेता हूं। यहां पे हॉरिजॉन्टल लाइन की बात करता हूं तो यहां पे देखिए यहां पर भी मार्केट आया हुआ है, इसके बाद जो मार्केट लेवल बनाया है ये वाला लेवल बनाया है, ठीक है। अब यहां पे रिजेक्शन है, यहां पे हम लोग ये भी दे सकते हैं रेंज सपोर्ट, ठीक है। देखिए क्लियरली आपको यहां पे दिख रहा होगा। और यहां पर भी आप मे बी रेंज रेजिस्टेंस यहां पे सपोर्ट, रेंज सपोर्ट यहां पे ड्रॉ कर सकते हैं। ट्रेंड लाइन को थोड़ा सा हटा देता हूं मैं अभी, आपको क्लियर हो जाएगा। यहां पे देखिए क्यों मैंने रेंज रेजिस्टेंस किया कि इस लेवल में काफी देर तक सस्टेन भी किया है, यहां पर देखिए सस्टेन भी किया है, यहां पे देखिए सस्टेन भी किया है, यहां पे देखिए सस्टेन किया है। तो इसीलिए जब इस लेवल को एक छोटे से लेवल में मार्केट काफी देर तक मोमेंटम भी करता है तो ये एक रेंज रेजिस्टेंस या रेंज सपोर्ट हमको माना जाता है। नीचे में करता है रेंज सपोर्ट हो जाएगा, ऊपर में करता है रेंज रेजिस्टेंस हो जाएगा। समझ में आ गया? अब ये चीजें अगर आपको समझ में आ गया तो मैं टाइम फ्रेम को चेंज करके वन आवर कर देते हैं, ठीक है। यहां पे देखिए वन आवर कर रहे हैं। अब देखिए वन आवर के अकॉर्डिंग आपको हद तक यहां पे काफी हद तक क्लियर हो गया होगा कि मैं क्या यहां पे ड्रॉ करना चाह रहा था, क्या नहीं करना चाह रहा था। अब देखिए यहां पे और क्लियर होगा। अब जो लेवल बच गया है, जैसे कि यहां पे पहले समझा दूं मैं आपको, ये लेवल देखिए यहां पे ड्रॉ, इस लेवल का टॉप लेवल है, ड्रॉ नहीं हुआ है क्योंकि पहले इसके प्रीवियसली कोई मार्केट यहां पे रिट्रेस नहीं किया था। लॉन्ग टाइम फ्रेम में आप देखे होंगे यहां से रिट्रेसमेंट किया था, तो ये एक रेंज रेजिस्टेंस हो गया। तो यहां पर हम इसके अकॉर्डिंग एक लाइन को ड्रॉ कर देंगे जिससे कि हमारा और क्लियरनेस यहां पे बढ़ जाएगा। देखिए मैंने ये कर दिया, अब यहां के लिए रेंज रेजिस्टेंस ये हो गया, ठीक है, क्लियरली समझ में आ गया।
अब यहाँ पे हम लोग नीचे भी ड्रॉ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मार्केट काफी देर तक सस्टेन किया तो यहाँ भी हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। ये वाला क्लियर आपको पता चल गया पिक्चर। क्यों? क्योंकि इसी रेंज में देखिए काफी देर तक मार्केट सस्टेन किया है, इसके बाद इसके ब्रेकआउट पे देखिए इस तरीका से मार्केट गया हुआ है। तो हमेशा बोलता है, बोलता हूं मैं मार्केट जिगजैग पैटर्न में चलता है। पहली बार ब्रेकआउट हुआ, थोड़ा सा वेट करना है रिट्रेसमेंट का, रिट्रेसमेंट किया मार्केट, यहां पे एंट्री किए। देखिए आपको सब कुछ यहां पे रेजिस्टेंस और सपोर्ट बताता है सब कुछ कि ड्रॉ करना कैसे है कैसे नहीं करना है। क्लियरली यहां पे पिक्चर आपको मिल रहा होगा। इसके अकॉर्डिंग यहां पे देखिए पूरा क्लियर आपको हो गया सारा चीज कि कैसे ड्रॉ करना। अब ये देखिए सारा लेवल आपको पता चल गया। अब अगर कल यहां पे इस लेवल को ब्रेकडाउन करता है तो हमको आराम से यहां पे एंट्री भी मिल सकती है। लेकिन अगर इसी तरीका से हम इसको और देखते हैं, पहले की कोई लेवल है, देखिए यहां पे आपको ये लेवल क्लियरली दिख रहा है तो यहां पर भी हम ड्रॉ कर लेंगे, ये वाला हमारा सपोर्ट हो जाएगा, यहां पर भी क्लियरली ड्रॉ कर लेंगे। देखिए ये लेवल क्यों मैं ड्रॉ करते जा रहा हूं, यहां पर एक पॉइंट मिल गया, यहां पे दूसरा पॉइंट मिल गया, तो इसको मैंने मिला दिया सिंपल। तो ये एक रेजिस्टेंस ये सपोर्ट की तरह काम करने लगा। सेम एज it is यहां पे देखिए एक लेवल यहां पे ब्रेकआउट मिला है, दूसरा लेवल यहां पे रिट्रेस किया है, तो इस लेवल को मैंने मिला दिया। बस ये सिंपल हमको सपोर्ट की तरह काम करने लगा। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि इसके बाद आपको कोई डॉट्स नहीं रहना चाहिए। यहां पे देखिए सेम एज it is यहां पे वही चीजें हुआ है। यहां पे क्या हुआ है, यहां पे टू टाइम्स, एक बार यहां पे आया मार्केट, एक बार यहां पे आया, एक बार यहां पे फ्रेश ब्रेकआउट ही दे दिया। तो यहां पे थ्री टाइम्स मार्केट मीट किया हुआ है, इस लेवल को मैंने मिला दिया। बस सिंपल सा इतना ही है। अभी ये आपको पंद्रह मिनट में आया भी नहीं है, अभी ये वन आवर का चार्ट में दिखा रहा हूं आपको सारी चीजें। अब मैं इसको पंद्रह मिनट कर रहा हूं, करता हूं जितना मैं trading करता हूं। पहले वन डे किया, फिर वन आवर किया, सारे लेवल्स को ड्रॉ कर लिया। अब मैं फिफ्टीन मिनट करता हूं जिसमें मैं trading करता हूं। अब आप मुझे बताइए मेरा जो लेवल है, जो मैंने चार्ट में एनालिसिस आपको किया है वो लेवल और ये लेवल में कोई डिफरेंस आपको दिख रहा है? देखिए पंद्रह मिनट में जैसे मैंने लगाया सारे लेवल, यहां पे कुछ भी ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है। अगर पंद्रह मिनट में थोड़ा बहुत आपको लेवल लगता है कि कोई ड्रॉ करना चाहिए, क्रूशियल लेवल है, जैसे कि यहां पे देखिए ये मुझे लग रहा था ब्रेकआउट के बाद, तो यहां पे मैंने ड्रॉ कर दिया। क्यों कर दिया, यहां पे रीजन है। देखिए यहां पर मार्केट ब्रेकआउट किया था, यहां पे मार्केट आया था सस्टेन किया, यहां पे मार्केट आया सस्टेन किया, मतलब टू टाइम्स थ्री टाइम्स इसको ऑलरेडी मार्केट प्रीवियसली सस्टेन कर चुका था। यहां पे थ्री टाइम्स किया ऊपर गया, यहां पे फोर टाइम्स किया ऊपर गया, और फिफ्थ टाइम में जैसे यहां पे ब्रेकआउट किया, इसी को बोलते हैं मेजर सपोर्ट। ठीक है, मेजर सपोर्ट क्यों? क्योंकि यहां पे one time, two time, three time, four time, five time, five times market यहां पे इस लेवल को ब्रेकडाउन करने नहीं दे रहा था। इसका मतलब है कि बायर्स जो है यहां पे काफी ज्यादा स्ट्रांग होगा, कहीं ना कहीं यहां पे एक बड़े प्लेयर मार्केट में एंट्री ले रहा होगा और कभी भी वो नहीं सोचेगा कि मार्केट को डाउन साइड में जाने दे। लेकिन अल्टीमेटली अब देखो यहां पे क्या करिश्मा है, जब मार्केट यहां से ये वाला रिजेक्शन दिया था, जब लास्ट में ब्रेकडाउन किया आप देखो यहाँ पे कोई भी ग्रीन कैंडल आपको ऊपर गया है नहीं गया है। इसका रीजन क्या है, जब मार्केट यहाँ पे जो भी बायर्स था सारे बायर्स के स्टॉप लॉस को यहाँ पे हिट कर दिया, तो ये बायर्स कभी भी बड़ा लॉस खाना नहीं चाहेगा, यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस देगा और ये भी अपना सेल साइड में पोजीशन बनाएगा। इसीलिए मार्केट यहाँ से फुल्ली आपको क्रैश होता हुआ दिखा। ऐसे तो मार्केट इस रेजिस्टेंस लेवल से ही आपको दिखा, क्योंकि ये एक टॉप का लेवल था जहां से मार्केट बहुत बड़ा रिजेक्शन आया था, मैंने आपको दिखाया था वन डे के टाइम फ्रेम में, इसीलिए मार्केट यहां से रिजेक्ट किया और ये वाला फेक ब्रेकआउट दिया था जहां पे सारे बायर्स को यहां पे पहले बाय करने दिया, उसके बाद मार्केट एब्सोल्युटली यहां पे ट्रैप कर लिया। तो ट्रैप वाला सिस्टम जरूर समझना गाइज, मैंने video अपने यूट्यूब चैनल में दे चुका हूं और इसको मैं TELEGRAM चैनल में भी बार-बार पोस्ट करते रहता हूं, जरूर देखिएगा क्योंकि ट्रैपिंग मोड आपको समझना जरूरी है। और यहां पे देखिए रेंज जो मैंने बोला स्ट्रॉन्ग सपोर्ट को ब्रेकडाउन किया, इसीलिए इसको हम लोग मेजर सपोर्ट बोलते हैं, ठीक है। अब यहां पे कोई भी लेवल ही नहीं है, देखिए इंट्राडे के लिए अकॉर्डिंग टू इंट्राडे हमारा सारा लेवल यहां पे निकल के आ गया, हमको कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। 15 मिनट में ड्रॉ करने के बाद अब यहां पे देखिए इधर देखेंगे कोई और लेवल है, पीछे किए तो हमको एक और लेवल यहां पे मिल रहा है, ये वाला लेवल ये भी ड्रॉ कर दिया। अब देखिए इंट्राडे के अकॉर्डिंग ये भी लेवल आपको मिल गया, देखिए यहां पर आपको शानदार लेवल मिल गया। तो सारे लेवल आपके अकॉर्डिंग यहां पे हो जाएगा। आपको बस टाइम फ्रेम पहले वन डे, फिर वन आवर, फिर आप जो trading करते हैं वहां पे पांच मिनट में नहीं करना है। पांच मिनट में थोड़ा सा सिग्नल आपको गलत मिल सकता है, ट्रैपिंग मोड आ सकता है वहां पे, या फिर एक कंसोलिडेशन फेज मिल सकता है, और वहां पे रेंज सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो आप ड्रॉ करेंगे वो आपका काम नहीं करेगा। फिफ्टीन मिनट या टेन मिनट, टेन मिनट एक एवरेज रेंज जो इंट्राडे के लिए हम लोग टाइम फ्रेम देखते हैं उस टाइम फ्रेम में ड्रॉ करेंगे। यहां पे आप मुझे बताइए कि आपको कोई भी लेवल यहां पे बाकी है या नहीं है। अब यहां पे ट्रेंड लाइन की जो बात आती है, ट्रेंड लाइन भी मैं आप लोग को दिखा देता हूं। जब मार्केट इंट्राडे के अकॉर्डिंग यहां पे देखिए ये वाला ट्रेंड लाइन है, मार्केट क्या किया प्रीवियसली इस ट्रेंड लाइन को काफी अच्छी तरीका से फॉलो करते हुए ऊपर जा रहा था, ठीक है। ये इसका मतलब है कि ट्रेंड को फॉलो कर रहा था, और जैसे ये नीचे ब्रेकडाउन हुआ, यहाँ पे गैप डाउन ओपन हुआ था, गैप डाउन ओपन होने के बाद ये एज ए रेजिस्टेंस यहाँ पे काम किया है, पहले ये एज ए सपोर्ट काम कर रहा था, ठीक है। तो ट्रेंड लाइन भी इस तरीका से काम करता है, एज ए रेजिस्टेंस काम किया, मार्केट यहां से रिजेक्ट किया और देखिए काफी ज्यादा डाउनफॉल देखने को मिला। तो ये भी है कि यहाँ पे ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन भी मिला हम लोग को, साथ में यहाँ पे रेंज रेजिस्टेंस जो हमारा ये मेजर रेजिस्टेंस था इसके कारण भी मार्केट यहां पे ब्रेकडाउन हो गया। तो ये जो लेवल है ये ऑपरेटर का लेवल है, यहां से मार्केट कभी भी होल्ड नहीं करेगा, ये आपको रफ्तार में जाएगा जैसे गोली की रफ्तार निकलती है, ठीक है। तो ये चीजें हम लोग को यहां पे समझना इंपॉर्टेंट है। अब यहां पे जो भी लेवल ये ड्रॉ हुआ है उसके अकॉर्डिंग आप लोग यहां पे लेवल देख सकते हैं, मार्किंग कर सकते हैं। इसके बाद मैंने तो यहां पे सारी चीजें आपको क्लियरली बताया, resistance, trend line, support line, कहां पे मेजर रेजिस्टेंस है, कहां पे मेजर सपोर्ट है। तो गाइज मुझे लगता है कि इस video को देखने के बाद आपकी कोई भी क्वेरी या डॉट्स नहीं बचा होगा। इवन आपको कोई भी डॉट्स होते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, मैं उनका एग्जैक्टली आपको रिप्लाई करूंगा। तो मुझे लगता है कि इस video से आप लोगों ने बहुत कुछ सीखा होगा। गाइज video पसंद आए तो video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में न्यू है तो इसी टाइप के मोर इंफॉर्मेटिव video के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।
मिलते हैं इसी तरह के एक नेक्स्ट video में। Thank you so much for your love and support.